नमस्कार, आप देख रहे हैं Exam Tour. आपसे बता दें, दो शिफ्टों में सत्रह तारीख को दरोगा का एग्जाम समाप्त हो गया। दोनों शिफ्टों में टोटल सीट का लगभग तीन लाख तीस हज़ार, तीन लाख तीस हज़ार करके यानी छः लाख साठ हज़ार अभ्यर्थी को बांट दिया गया था। सभी अभ्यर्थी टोटल अड़तीस जिला में छः सौ तेरह केंद्र बनाए गए थे और सभी केंद्रों पर परीक्षाएं हुई। यहाँ से दावा किया जा रहा था कि सभी परीक्षा केंद्रों पर जैमर लगा है और जैमर लगा भी था और उसके बाद सीसीटीवी कैमरा भी लगाए गए हैं और उसका टोटल निगरानी किया जा रहा है। सीसीटीवी टीवी कैमरा की बात करेंगे तो लगभग साढ़े सोलह हज़ार के करीब लगाया गया था और सारे दावे टोटल किए गए थे कि परीक्षा केंद्रों पर अभ्यर्थी को कोई सामग्री नहीं लेकर जाया जाएगा, यानी चाक चौबंद व्यवस्था किया गया था ताकि परिंदा भी पर न मारे। लेकिन यहाँ पे देखिए, दोनों शिफ्टों के प्रश्न और आंसर आए बाहर। मधुबनी में पति पत्नी गिरफ्तार, दरोगा परीक्षा का प्रश्न वायरल, परीक्षार्थी बोले यही प्रश्न पूछा गया था। अब देखिए यहाँ पे परीक्षार्थी, ये प्रभात खबर की खबर है। यहाँ पे देखिएगा, संवाददाता पटना मधुबनी, बिहार अवर सेवा आयोग द्वारा रविवार को ली गई पुलिस अवर निरीक्षक पद की परीक्षा का प्रश्न पत्र और आंसर रविवार को वायरल हो गया। दोनों शिफ्ट के वायरल प्रश्न पत्र और आंसर दोनों परीक्षार्थी ने सही बताया। हालांकि प्रभात खबर इसकी सत्यता की पुष्टि नहीं करता है, Exam Tour भी इसकी सत्यता की पुष्टि नहीं करता है। परीक्षार्थियों ने कहा कि व्हाट्सएप पर वायरल प्रश्न ही परीक्षा में पूछे गए थे, जबकि परीक्षा हॉल से प्रश्न पत्र बाहर ले जाने की अनुमति नहीं थी। प्रश्न पत्र और आंसर वायरल होने पर परीक्षार्थी में आक्रोश है। मालूम हो कि दरोगा के लिए बारह सौ पचहत्तर पदों के लिए यह वैकेंसी निकाली गई थी। भर्ती परीक्षा सुबह दस बजे से बारह बजे तक और दोपहर दो ढाई बजे से साढ़े चार बजे तक ली गई। अभ्यर्थी को एग्जाम शुरू होने से डेढ़ घंटे पहले अपने अपने सेंटर पर रिपोर्ट करनी थी। यहाँ पे देखिएगा, ये पति पत्नी का खेल देखिए, ये आप जानिए। मधुबनी में पति व्हाट्सएप से पत्नी को बता रहा था प्रश्न का उत्तर। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग द्वारा आयोजित पुलिस अवर निरीक्षक पद की परीक्षा में रविवार को आर एन कॉलेज ये पंडौल सेंटर से प्रश्न पत्र लीक करने की बात सामने आई है। ये एक सेंटर है, वहां से बात सामने आई है। ये बात तो सही है कि अभ्यर्थी को प्रश्न नहीं दिया जाता है, ये प्रश्न आयोग की संपत्ति रहती है, वहीं पे छोड़कर आपको आना रहता है। स्मृति पर आधारित अभ्यर्थी बताते हैं कि हमको ये प्रश्न पूछा गया था, इसी के अनुसार अभ्यर्थी आगे की तैयारी करते हैं। अब यहाँ पे आइए, सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार बेनीपट्टी की रहने वाली रितु कुमारी का सेंटर आर एन कॉलेज में था। परीक्षा केंद्र पर उसके साथ उसका पति संजीव कुमार भी आया था। द्वितीय पाली में जैमर में तकनीकी खराबी आ गई थी। किसी प्रकार रितु ने मोबाइल के माध्यम से प्रश्न पत्र को अपने पति संजीव को भेज दिया। देखिए, ये ल, ये जो आरोप लग रहा है, जो महिला है वो मोबाइल लेकर चली गई, इतना चेक होने के बावजूद मोबाइल लेकर घुस गई और वहाँ उसका फोटो खींच के अपने पति को भेज दी। अब देखिए, वहाँ घुसी, उसके बाद अपने पति को भेजी, एक एक प्रश्न पूछकर बना रही थी। यहाँ जैसा किसी प्रकार रितु ने मोबाइल के माध्यम से प्रश्न पत्र को अपने पति संजीव को भेज दिया। फिर संजीव बाहर से प्रश्न को सॉल्व कर अपनी पत्नी को बता रहा था। सेंटर पर जांच के दौरान अभ्यर्थी को पकड़ लिया गया। इस बात की जानकारी तत्काल केंद्राधीक्षक ने वरीय अधिकारी को दी। बताया जा रहा है कि सदर एसडीओ अश्विनी कुमार मौके पर पहुंचे और व्यापक रूप से पूछताछ की, जिसके बाद पति और पत्नी को गिरफ्तार कर लिया गया। इस मामले में सदर एसडीओ एस एसडीओ अश्विनी कुमार ने कुछ भी बताने से परहेज किया और कहा कि सारी जानकारी सोमवार को दी जाएगी, अभी जांच चल रही है। देखिए, जांच अभी चल रहा है। आ, यहाँ पे देखिएगा उपस्थिति की बात कीजिएगा, पचासी फीसदी रही उपस्थिति, कदा कदाचार में नौ निष्कासित। यहाँ पे देखिए इस प्रारंभिक परीक्षा में यानी पचासी प्रतिशत यानी पाँच लाख इकसठ हजार अभ्यर्थी भाग लिया था। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के ओएसडी ने बताया कि परीक्षा में कुछ कुल आ, कुछ नौ अभ्यर्थी को कदाचार के आरोप में निष्कासित किया गया। इसमें तीन अभ्यर्थी ओएमआर पत्र लेकर ही चले गए थे। कुछ लोगों को चीट के साथ नकल करते पकड़ा गया। पहली पाली में भागलपुर, गया, जहानाबाद, अरवल और हाजीपुर से एक एक और दूसरी पाली में मुजफ्फरपुर, मधुबनी, सिवान और मधेपुरा से एक एक अभ्यर्थी को परीक्षा से निष्कासित किया गया। मालूम हो कि इस परीक्षा को लेकर सूबे के सभी अड़तीस जिला में छः सौ तेरह केंद्र बनाए गए थे। कुल छः लाख साठ हजार अभ्यर्थी आवेदन किया था। प्रश्न पत्र वायरल होने के सवाल पर उन्होंने कहा कि इसकी जानकारी उन्हें नहीं मिली है। यानी प्रश्न पत्र वायरल के बारे में उन्होंने ही बताया, उन्होंने बोला कि इसकी जानकारी हमें नहीं मिल रही है और इसकी सत्यता की पुष्टि Exam Tour भी नहीं कर रहा है। जब तक आपसे मैं बता दूं, किसी भी प्रकार का कोई समस्या होता है तो सबसे पहले Exam Tour अभ्यर्थी के साथ रहता है और अभ्यर्थी के द्वारा ये लगातार दावा किया जा रहा है तो इसकी कितनी जांच होनी चाहिए। और ये बात सही है कि अभ्यर्थी को प्रश्न नहीं मिलता है तो फिर मार्केट में प्रश्न आ कहाँ से जाता है। वहाँ मधुबनी की रही बात तो वो महिला कैसे लेकर वहाँ पे घुस गई मोबाइल, इसकी भी जांच होनी चाहिए, सत्यता की जांच आनी चाहिए ताकि जो अच्छे बच्चे हैं जो रात दिन एक करके तैयारी करते हैं उनके साथ किसी भी प्रकार का कोई समस्या ना हो। आप देख रहे थे Exam Tour. यदि आप Exam Tour पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लोगों में शेयर करें। जय हिंद।